तो आज सुबह मैंने कुछ ट्वीट्स पढ़े। Thank you, कुछ लोगों ने मुझे हिम्मत दी, मुझे सराहा, मुझसे कहा कि मैं सही कुछ काम करने जा रही हूं। एंड फिर कुछ मीम्स पढ़े। <laughs> मजा आ गया भाई, क्रिएटिविटी की तो दाद देनी पड़ेगी। <laughs> मुझे हमेशा लगता है कैसे कितना जल्दी कैसे टेढ़ा मेढ़ा सोच लेते हैं लोग। वेल, चलिए, it was very interesting, very क्या कमाल था। सो, uh, हाँ, आप जानते हैं कि मैं किसके बारे में बात कर रही हूँ। 5G suit जो कि फाइल हुआ है दिल्ली हाई कोर्ट में। तो uh, हाँ, कुछ लोगों ने ये कहा कि आप uh, अभी अभी जाग गई हैं और you know suit file कर दिया। तो उनसे मैं ये कहना चाहती हूँ कि मैं आज नहीं जागी हूँ, मैं पिछले दस साल से radiation, safe cellphone use, cellphone tower radiation, इनके बारे में मैं बातें करती रही हूँ और मैंने इनके बारे में जितना हो सके मैंने जानकारी फैलाई है। और क्यों किया? क्योंकि भाई हमारे फोन्स ना मैजिक पर तो नहीं चलते, वायर तो है नहीं, तो ये रेडियो वेव्स पर चलते हैं और ये रेडियो वेव्स बढ़ती ही जा रही हैं हमारे एनवायरनमेंट में। वन जी से टू जी, टू जी से थ्री जी, थ्री जी से फोर जी, फोर जी से अब 5G। अब four G to five G is a very big leap, very big leap. Radiation will increase exponentially. देखिए, you know it कि everything in moderation is fine, मगर जब जरूरत से ज्यादा हो जाए ना तो फिर उसका दुष्परिणाम पता चलता है। Then you feel the ill effects of it. And uh, to put it simply, I'll, I'll give you some simple examples कि um, कोई फार्मास्यूटिकल ड्रग भी इंट्रोड्यूस होती है ना मार्केट में, तो उसे 10 से 15 साल तक उस पर रिसर्च की जाती है, उसके साइड इफेक्ट्स देखे जाते हैं, and then it finally gets approval to be released in the market. मगर ये रेडिएशन, ये जो 20-25 साल से हम पर फैलाई जा रही है, फैलती जा रही है, हमारे इर्द गिर्द है, इस पर किसी ने स्टडी किया या नहीं? बस ये कुछ सरल से ऐसे एग्जाम्पल मैंने दिए for you to understand. But चलिए, आपके हाथ में भी टेक्नोलॉजी है, मैं भी इसे यूज करती हूँ, आप भी थोड़ी सी रिसर्च करिए, है ना, और देखते हैं आपको क्या मिलता है इसके बारे में।
Read about it a little more and I hope that you are convinced and you join me. ये केस अभी शुरू हुआ है। सो सेकेंड जून को हमारी पहली हियरिंग है। लिंक भेजूंगी, हो सके तो ज्वाइन कर लीजिए, सुन लीजिए, देख लीजिए। और अभी रास्ता लंबा है, so I hope you will join me. And uh, <laughs> जो मीम्स बनाते हैं ना, उनको मैं thank you भी बोलना चाहूंगी, क्योंकि उनकी वजह से बहुत सारे लोगों ने और लोगों ने ये बात जान ली और ये बात बहुत लोगों तक पहुंच गई। सो, ठीक है, keep it coming, let's enjoy the ride, see you.